वाई ये सारदा महर है और इसके पर काम जलाब में आभी आपको जौल दिखा रहे हैं वाई किनी तेज से चल रहे हैं ये पान इसका देखी किनी तेज लड़ रहा दिगा लोगा अगर कोई जू या जन्द कोई ब्यक्ति कि इसमें गिर जाएगा तो इसमें अतनी तेज लड़ जाएगा कि वह पुरां देथ हो जाएगी पहुत तेज इसका बहाव है देख शकते हैं ये ये नहार है अज्जाए पानी गिरता है तो इसका आवाज काफी कंचे जाएगा 20 km की दूरी तक जाता है ये देख लगते हैं ये कम से कम 20-30 km क्लिक जारू जारूर जाती पर जारूर जाती इसकी आवाज ये देख लगते हैं ये बहुत अच्छा मैंटेनिस किया गया है ये देखेए बहुत अच्छा सजा गया है, बेहत ही खुब सूरत बना गया है, यह देखिए यह श्वीजी का लिंग है, जो इसके बना गया है, आप इधर स्टाइट में देख सकते हैं अब दुसरी सहelsे आपको देखा रहे हैं उस तरफ और याव्री आपको देखा रहे हैं, पूर आपको देखा रहे हैं इसमिर काल एफ प्रगतते हैं और लोग बहुत मेहनत करते हैं आप अपे दूसरी पटरी पे आ चुका हूँ और मैं अभी इसका कंडिसन दिखा रहा हूँ इसमें कुछ पड़ा हुआ है और जो कुछ पड़ा हुआ है आपके सामने दिखाएंगे वाई शाथ यह देख सकते हैं यह लग रहा है मिनको साण यहां पर पड़ा हुआ है अभी आपको अभी आप देख सकते हैं यहां जान नहीं पाएं और यहां जाल में आके फंस गए और चारे स्पार हो गए अभी अभी आप देख सकते हैं यह बहाँ बहुत ही तेज है अभी तेज अभी नहर अभी पूड़ों से आई नहीं है अभी लगवट में एक फुट पानी और समय पढ़ेगा तो इसका बिक्राह रूप हो जाएगा इसमें कोई भी जीव जन्द गर गिरता है तो बसता ही नहीं है समझ सकते हैं इतना हाट बहाँ तेज इसका और इसकी विल्डिंग का काम हो रहा है इस वक्त अच्छे से रंगाई पताई का काम चल ला है दर भाई शाब ये एक कारीकर आए आप इसमें काम कुरते हैं क्या कहां करने लें आप कान पूर गया है तो ये काम आप पर प्रावर लगा रखे ना इसमें मिस्तरी है और बहुत दिन से मुलब बता रहे हैं काम चल ला है एक मा हो गये लगभख बेहद इसका बहाँ होते ही जवाई शाब देख सकते हैं ये ड्रामा द्रसका है सकते हैं